चलिए तो यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे हम लोग समझते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट। पहला हमारे पास क्वेश्चन आता है और चैप्टर भी यहीं से स्टार्ट होता है एक्चुअल में तो, कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते क्या हैं। डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते क्या हैं, वैसे तो आपको बता रखा है डी ब्लॉक एलिमेंट क्या होते हैं, वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है। These those element in which last electron enters in d orbital. अब ऐसे एलिमेंट्स जिनमें कि लास्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है, डी ऑर्बिटल में जाता है लास्ट इलेक्ट्रॉन, उनको हम लोग डी ब्लॉक एलिमेंट बोलते हैं। ठीक है, उसके अलावा डी ब्लॉक एलिमेंट का एक और नाम है, डी ब्लॉक एलिमेंट का एक और नाम है जिसको बोलते हैं transition element. There are also known as transition element. अब ट्रांजिशन एलिमेंट इनको बोलते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। डी ब्लॉक एलिमेंट को ही ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है, तो डी ब्लॉक एलिमेंट होता है। लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट में एक छोटा सा एक्सेप्शन है जो कि आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन ये आता है, पहले तो अगर आपसे पूछे कि डी ब्लॉक एलिमेंट क्या होता है तो आप लोग दो लाइन में इस तरह से बता सकते हो, ठीक है। और आप चाहो तो एग्जांपल लिख सकते हो कि डी ब्लॉक एलिमेंट में यही आते हैं, स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम। इस तरह से अपना आंसर को आप लोग पाँच से सात लाइन में एक्सटेंड कर सकते हो। लेकिन अगर क्वेश्चन ये आता है कि व्हाट इज ट्रांजिशन एलिमेंट, तो आपको क्या लिखना है, तो ट्रांजिशन एलिमेंट जो होते हैं उनकी एक कंडीशन होती है कि transition element D block element ही होते हैं, लेकिन वो वाले डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं जिनमें, जिनमें क्या होता है, जो डी ऑर्बिटल होता है ना, जो डी ऑर्बिटल होता है वो पार्शियली फिल्ड होना चाहिए। समझाएँगे आपको मतलब इसका क्या होता है, लेकिन पहले पढ़ के देखो। Those element which have partially filled d orbital in ground state और इन ऑक्सीडेशन स्टेट। क्या मतलब हुआ इस चीज का, जरा यहाँ पे आइए, ये सारी चीज आपको पढ़ाएँगे, चिंता मत करो आप लोग। पहले यहाँ पे आओ, पहले आप लोग यहाँ पे आओ, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जिंक। जरा जिंक के ऊपर नजर मारो, यहाँ पे जिंक, यहाँ पे दिख रहा है आप सभी को जिंक यहाँ पर। अब जिंक में, जिंक में डी में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ पर दस इलेक्ट्रॉन है जिंक के अंदर, डी ब्लॉक के अंदर। ओके, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो डी ब्लॉक है वो फुल्ली फिल्ड है। ये क्या है, फुल्ली फिल्ड है। उसके अलावा जरा कॉपर को देखो, कॉपर में भी डी ब्लॉक के अंदर टेन इलेक्ट्रॉन आ चुके हैं, मतलब ये भी फुल्ली फिल्ड है। जिंक जो है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे हमने कुछ नहीं किया, इलेक्ट्रॉन फिल करते गए तो ऑटोमेटिकली हमने देखा कि डी के अंदर दस इलेक्ट्रॉन आ गए। लेकिन जब कॉपर की बात करते थे हम लोग तो कॉपर में क्या हुआ था, कॉपर में हमने यहाँ पर एक्साइटेड कर दिया था। फोर एस टू आए थे हमारे पास इलेक्ट्रॉन, लेकिन हमने एक्साइटेड किया था, तब जाके हमारे पास डी में दस इलेक्ट्रॉन हो गए ताकि स्टेबिलिटी हमें मिल सके। तो हमने यहाँ पर कॉपर में क्या किया था, हमने ऑक्सीडेशन स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में इसे कन्वर्ट किया था। इसको बोलते हैं एक्साइटेड कर देना, इलेक्ट्रॉन को एक्साइटेड कर देना, ठीक है। इसको ऑक्सीडेशन स्टेट भी बोलते हैं। एक होती है जनरल स्टेट, एक होती है हमारी ऑक्सीडेशन स्टेट। जनरल स्टेट को हम लोग ग्राउंड स्टेट के नाम से भी जानते हैं। तो जिंक क्या है, जिंक में हमने क्या किया, कुछ नहीं किया, तो उसको हम बोलेंगे ग्राउंड स्टेट। कॉपर में क्या हुआ, कॉपर में हमने एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे हम लोग, कॉपर में क्या किया हमने, एक्साइटेड कर दिया इलेक्ट्रॉन को। तो यहाँ पर दस दस इलेक्ट्रॉन डी के अंदर आ गए। तो ऐसे में हम लोग क्या बोलेंगे कि इन्हें, इन्हें ट्रांजिशन एलिमेंट मत बोलो, क्योंकि ट्रांजिशन एलिमेंट वही होते हैं जिनके अंदर पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल होना चाहिए। जैसे ये, इसमें दस इलेक्ट्रॉन नहीं है, इसमें दस नहीं है, इसमें दस नहीं है, इसमें दस नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। तो ये सब हमारे क्या हो गए, ये सब हमारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स हो गए। जिंक, कॉपर, मर्क्यूरी, ये जो होते हैं, ये हम लोग इनको कंसिडर नहीं करते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट की कैटेगरी में। बात आई समझ में? अब यहाँ पे फिर से आ जाओ। अब एग्जाम्पल लिखा हुआ है नीचे, जरा देखो, zinc, cadmium, mercury, H G मतलब mercury, they have fully filled d orbital, they do not considered as transition element. समझाने की जरूरत नहीं है, सारी चीज आपके सामने क्लियर लिखी हुई है। तो ये बात हो जाएगी यहाँ पर, जिंक, कैडमियम, मर्क्यूरी, ये जो है हमारे ट्रांजिशन एलिमेंट, हमें इन्हें नहीं बोलते हैं क्योंकि ये फुल्ली फिल्ड होते हैं, डी ऑर्बिटल इनका फुल्ली फिल्ड होता है। बाकी जो बच गए वो हमारे क्या होते हैं, अरे जो बच गए वो हमारे क्या हो गए, जिनमें डी ऑर्बिटल फुल्ली फिल्ड नहीं होता है वो हमारे ट्रांजिशन एलिमेंट होते हैं। यहाँ पे हमने कुछ ही एग्जाम्पल लिए हैं, जिंक लिया, कैडमियम लिया, मर्करी लिया, आप लोग कॉपर ले सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा। उसके बाद नीचे आ जाओ थोड़ा सा, general electronic configuration of D block element. जो, जो, जो हमारे पास डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं उनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, तो एन माइनस वन डी, और डी में कितने इलेक्ट्रॉन आ, सक, आ सकते हैं, एक से लेके दस तक। उसके बाद N S one two two, one two two, तो एस में हमारे एक या दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। ये चीज आपको हमने पहले ही बता दी है, तो इसमें हम ज्यादा मगजमारी करने की जरूरत नहीं है। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और हो सकता है कि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव में कि general electronic configuration of D block element बताओ, तो आपको ये चीज लिखनी है। मान के चलो कि क्वेश्चन तो आता ही आता है, ओके, ninety ninety five percent chance है कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा, या तो डी का आएगा या एफ का आएगा। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपसे पूछेंगे ही पूछेंगे।
तो लिख सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें, और ज्यादातर स्टूडेंट लिख देंगे इससे, क्योंकि कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है ये। आगे आ जाइए, नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो स्टार्ट होता है भैया general trends of transition elements. 2019 में क्वेश्चन आया था ये, और इससे पहले भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं, और यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। डी ब्लॉक एलिमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही है, और इसके अलावा है ही क्या डी ब्लॉक एलिमेंट, छोटा सा तो चैप्टर है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग जनरल ट्रेंड से कि general trend of transition element. पहले तो आप लोग ये समझो कि ट्रेंड्स क्या होता है, ट्रेंड क्या होता है। जैसे इंस्टाग्राम आप लोग चलाते होंगे, पहले इंस्टाग्राम जो था उसमें कोई स्टोरी वगैरह, स्टोरी तो थी, थी वहां पर, लेकिन रील्स का सिस्टम नहीं था वहां पे, रील का कोई फीचर वहां पर नहीं था। लेकिन रील आ गई, तो रील आने के बाद से लोग रील बनाने लग गए, तो रील का एक ट्रेंड चल गया। रील का क्या चल गया, ट्रेंड चल गया। अब देखो एक्सेप्शन हर जगह होते हैं, एक्सेप्शन हर जगह होते हैं। अब अपन, अपन ने क्या बोला कि रील हर कोई बनाने लग गया। हर कोई का मतलब ये तो नहीं है कि सभी बनाने लग गए, बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जो रील्स नहीं बनाते हैं, जैसे आपकी तरह आप लोग नहीं बनाते हो, समझदार बच्चे हो आप। तो ये बात होती है। तो ट्रेंड का मतलब ये होता है सिर्फ और सिर्फ कि क्या चल रहा है मार्केट में, उसी तरह से यहाँ पर ट्रांजिशन एलिमेंट में भी यही कहानी है कि बाकी लोग सब फॉलो कर रहे हैं, कुछ एक दो गिने चुने होंगे जो उस ट्रेंड को फॉलो नहीं करेंगे, ये होता है और क्या। तो पहला आता है एटॉमिक रेडियाई, पहले आता है हमारे पास एटॉमिक रेडियाई। एटॉमिक रेडियाई आपको बता दिया क्या होता है, साइज में एक मेजर फैक्टर अदा करता है भैया रेडियस, रेडियस बढ़ेगी तो साइज बढ़ेगा। ओके, तो अगर हम ऐसा, ऐसा बोलते हैं कि इसकी रेडियस बढ़ी है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपल सा है कि इसका साइज भी बड़ा होगा। तो देखिए इसको याद करने का तरीका है हमारे पास, बहुत सारे बच्चों ने पढ़ रखा होगा इसे और कंफ्यूज भी हो गए होंगे, कोई बड़ी बात नहीं। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो यहाँ पर तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आपने पढ़ा ही गलत है इसे। पढ़ने का तरीका आपको सुधारना होगा इस चीज को कि जो एटॉमिक रेडियाई, यहाँ पर एक्सेप्शन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा आपको। एटॉमिक रेडियाई को आपको किस तरह समझना है वो देखिए पहले। एक काम करते हैं, पहले इसे पूरा पढ़ लेते हैं, उसके बाद समझाते हैं आपको। काफी सिंपल है वैसे, आप लोग देख के समझ सकते हो, लेकिन देख एक बार पढ़ लेते हैं यहाँ पर। Atomic radii of D block element in a series initially decrease, initially decrease, diagram को भी देखते जाओ साथ साथ। इनिशियली डिक्रीज तो भैया डिक्रीज हो गया। With the increase in the atomic number, atomic number जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे हम लोग लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करेंगे पीरियोडिक टेबल के अंदर, वैसे वैसे क्या होगा, हमारा साइज डिक्रीज होता जाएगा। And then become almost constant, and become almost constant. और एक समय ऐसा भी आएगा कि ऐसा लगेगा कि ये ऑलमोस्ट कांस्टेंट हो चुके हैं। यहाँ पर नीचे देख लो, ये ऑलमोस्ट कांस्टेंट हो चुके हैं, ठीक है, यहाँ पे ये ऑलमोस्ट कांस्टेंट हो गया। And, and at the end, at the end the atomic radii slightly increase, atomic radii slightly increase, थोड़ी सी बढ़ गई for last electron, for last electrons, last elements, very sorry. तो देखो ये बात तो हमें समझ में आ गई कि मान लो अगर एग्जाम में ये आता है एटॉमिक रेडियाई, तो हमें ये चीज ध्यान रखनी है कि पहले तो भैया एटॉमिक नंबर के साथ साथ इसे डिक्रीज करते जाओ, साइज को क्या करते जाओ, डिक्रीज करते जाओ। एक समय ऐसा आएगा कि ये कांस्टेंट हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। उसके बाद सबसे लास्ट में लास्ट के एलिमेंट के लिए क्या होगा, ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, साइज थोड़ा सा बढ़ने लग जाएगा, स्लाइटली इंक्रीज होगा। तो बस ये ध्यान रख लो, कहानी खत्म। अरे कहानी खत्म। ये देखो इस तरह से इसको समझ लो। तो जब ही तो हमने ये बनाया, ये होता है स्मार्ट स्टडी, इस तरह से आप लोगों को पढ़ना होगा। अब इसके रीजन के ऊपर भी बात करेंगे, पहले तो आप लोग ये समझ लो, रीजन तो हम लोग कुछ भी लिख सकते हैं और ज्यादातर केमिस्ट्री में रीजन ऐसे ही दिए हुए होते हैं। समझेंगे कि रीजन को भी, चिं-, चिंता मत करो आप लोग, पहले तो ये समझो इस तरह से आपको बनाना है। ओके चलो अब समझते हैं हम लोग रीजन कि क्या इसका ऐसा रीजन है, क्या इसकी नौबत आ पड़ी कि ऐसा ये फॉलो करता है। तो देखिएगा यहाँ पर atomic radii of D block element in a series initially decrease. चलो ये यहाँ तक तो हमने पढ़ लिया था, अब हमें कहाँ से पढ़ना स्टार्ट करना है, हमें यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करना है। कलर चेंज कर लेते हैं यहाँ से। Okay, within a transition series the decrease in atomic radii in the beginning is due to the increase in the effective nuclear charge. तो देखो, तो यहाँ पे ये बात लिखी गई है कि जो डिक्रीज हो रहा है ना हमारा एटॉमिक रेडियाई, वो किसकी वजह से हो रहा है, वो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की वजह से हो रहा है। ठीक है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, अंदर क्या होगा, अंदर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा। जैसे जैसे आप लोग इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ाते जाओगे तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के अंदर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, ध्यान सुनिएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। अगर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ, साइज हमारा सिकुड़ता जाएगा, छोटा हो जाएगा साइज हमारा। पहले ऐसा था, इलेक्ट्रॉन आपने बढ़ा दिए तो और ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा तो साइज हमारा क्या होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। आ रही है बात समझ में? Within a, within atomic number, with the increase in d electron in n minus one d subshell, screening effect for ns electron increases. अब क्या हुआ, अब यहाँ पर क्या होगा, with the increase in d electrons, अब इलेक्ट्रॉन की संख्या जैसे जैसे बढ़ रही है वैसे वैसे क्या हो रहा है, हमारा स्क्रीनिंग इफेक्ट जो होगा वो भी बढ़ता जाएगा। अब स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है, स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है, स्क्रीनिंग इफेक्ट, शील्डिंग इफेक्ट, ये एक टर्म होती है जिसको हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन में आपको पढ़ाएँगे हम लोग, शील्डिंग इफेक्ट क्या होता है, स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है। अभी आप लोग ये समझ लो, अभी आप लोग ये समझ लो कि जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स थे, इलेक्ट्रॉन्स जो शेल में हमारे मौजूद थे, अब वो बढ़ते जा रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ रही है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होगा, रिपल्शन का फोर्स लगेगा। तो एक समय ऐसा आ जाएगा, एक समय ऐसा आ जाएगा कि ये जो चीज बढ़ रही थी हमारी इलेक्ट, जो हमारा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की वजह से साइज हमारा छोटा होता जा रहा था, वो अब छोटा होना बंद हो जाएगा। आप लोग सिंपल सी बात ये समझो कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का जो सिस्टम था वो यहाँ तक ही फॉलो हो रहा था, यहाँ तक, इसके बाद से ये फॉलो होना बंद हो गया। क्यों हो गया बंद? क्योंकि वो फैक्टर ही मैटर नहीं कर रहा है, फैक्टर ही मैटर नहीं कर रहा है, ये बात होती है यहाँ पर। अभी तो और समझिए आप लोग इसको थोड़ा सा, क्या हो रहा है ये स्क्रीन के ऊपर बार बार इधर उधर क्यों हो रही है स्क्रीन, यहाँ पर है हम लोग, ओके। तो ये बात हो गई कि पहले तो डिक्रीज होगा क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की वजह से, लेकिन एक समय ऐसा आ जाएगा कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज को, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज को कोई फॉलो ही नहीं करेगा कि वह क्या है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, वो लोग ये बोलेंगे। तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का जो फंडा है वो स्टार्टिंग में रहेगा, उसके बाद नहीं रहेगा। उसके बाद स्क्रीनिंग इफेक्ट की बात यहाँ पर की जा रही है। स्क्रीनिंग इफेक्ट आपको समझाएँगे, उस कब समझाएँगे आपको, जब हम लोग F Block Element पढ़ेंगे, अभी पढ़ने वाले हैं अगले वीडियो में, उसकी भी चिंता मत करो आप लोग। अब आगे देख लो, फिर इसके बाद एक बार और रिवाइज करवा देंगे आपको पूरा। तो this counter balance, this counter balance the effect of increased nuclear charge due to increased in atomic number. तो जो हमारा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज था उसके इफेक्ट को खत्म कौन करेगा, स्क्रीनिंग इफेक्ट उसके इफेक्ट को खत्म करेगा, ये बात यहाँ पर लिखी हुई है। Consequently the atomic radii decrease in, in, in a particular series, but this decrease very small and in the midway it is almost remain constant. ये बात यहाँ पे लिखी हुई है। तो बीच में ये क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी, और लास्ट में क्या होगी, ये स्लाइटली इंक्रीज हो जाएगी। ये आप चाहो तो मन से लिख सकते हो कि लास्ट में क्या होगी, ये स्लाइटली इंक्रीज हो जाएगी। अब आप लोग खुद दिमाग लगा लो कि आखिरी में ये स्लाइटली इंक्रीज क्यों हुई होगी, क्योंकि उस समय इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का जो इफेक्ट है वो बहुत ज्यादा कम हो गया होगा और स्क्रीनिंग इफेक्ट का जो चा-, जो इफेक्ट है वो ज्यादा बढ़ गया होगा, ये डोमिनेट करने लग गया होगा। स्क्रीन इफेक्ट जो है वो डोमिनेट करने लग गया होगा। स्क्रीन इफेक्ट जो होता है उसमें क्या होता है, फोर्स ऑफ रिपल्शन लगता है। ओके, तो हम लोग यहाँ पर थे, देख सकते हो आप लोग, सारी चीज आपको समझा दी। अगर आपके बे-, आप, आपके जो बेसिक्स हैं अगर वो क्लियर हैं तो आपको चीजें समझ में आ रही होगी। ओके, अब बात करते हैं एग्जाम में इसे किस तरह से लिखना है। तो अगर आप लोग स्टार्टिंग की जो तीन लाइन लिखी हुई है ऊपर वो भी लिख के आते हो तो भी आपको एक नंबर यहाँ पर से मिलेगा। और ये जो क्वेश्चन होता है ना वो इस तरह से नहीं पूछा जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से नहीं आता है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कुछ इस प्रकार से, आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पर, वैसे हम लोग ये सारी चीज पढ़ेंगे, अभी आप लोग ये देख लो। क्वेश्चन नंबर फाइव दिख रहा है आपको, ये परीक्षा बोध से हमने ले रखा है, इसको थोड़ा जूम करते हैं तो आपको समझ में आएगा क्वेश्चन किस तरह से आता है। ये देखिए 2019 में ये प्रश्न आया था, discuss the change in the following property of the list transition series, atomic radii, ionization enthalpy, metallic character, oxidation state. ये 2019 में आया था।
ओके, तो यहाँ पर चार नंबर की ब्लूप्रिंट थी पहले, तो चार नंबर के हिसाब से एक नंबर एटॉमिक रेडियाई का मिलेगा आपको, एक नंबर आयोनाइजेशन एंथैल्पी का मिलेगा, एक मेटेलिक कैरेक्टर का मिलेगा, एक ऑक्सीडेशन स्टेट का मिलेगा। तो समझ में आ रहा है आपको, इन्होंने तो इतनी बड़ी राम कहानी लिख दी है, लेकिन आपको इतना सब कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, आप अपने हिसाब से इसको मेंटेन कर सकते हो। ओके, तीन लाइन की जो स्टार्टिंग की तीन लाइन लिखी हुई है वो भी अगर आप लिख के आओगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आपको स्मार्ट वर्क करना है, लेकिन पता होना चाहिए रीजन क्या है उसका पता होना चाहिए। चलो फिर से आ जाओ वहीं पर, यहाँ पर तो ये चीज आपको समझा दी हमने, अब आपकी जिम्मेदारी है पढ़ो इसको अच्छे से। अब नेक्स्ट जो हमारे पास ट्रेंड है उसके ऊपर बात करते हैं, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी क्या होती है? मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी तो मैग्नेट हम लोग सभी जानते हैं क्या होता है मैग्नेट, तो बस वही प्रॉपर्टी आपको यहाँ पर लिखनी है कि जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं वो किस तरह की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करते हैं, कि अगर आप उनको मैग्नेट के बीच में रखते हो, दो मैग्नेट के बीच में रखते हो, तो क्या वो रिपल करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, किस तरह का इनका फंडामेंटल रहेगा, वो हमें यहाँ पर समझना है। तो काफी सिंपल टॉपिक है, आप चाहो तो इसे मन से भी लिख सकते हो। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को आप लोग चाहो तो मन से लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपके थोड़े से बेसिक क्लियर होना चाहिए कि क्या होता है पैरामैग्नेटिक, क्या होता है डायमैग्नेटिक, क्या होता है फेरोमैग्नेटिक। ये जो चीजें हैं हम लोग फिजिक्स में भी पढ़ते हैं, ये जो चीजें हैं ये हम लोग फिजिक्स में भी पढ़ते हैं। चैप्टर नंबर जो हमारा फाइव है, ठीक है, मैग्नेटिज्म एंड मैटर, वहां पर भी ये चीज आती है, तो वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है। देखिए हम लोग बात करेंगे मैग्नेटिक प्रॉपर्टी की। तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जो होती है वो तीन प्रकार की होती है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। डायामैग्नेटिक हो सकता है, इसका कलर चेंज कर लेते हैं पहले तो, डायामैग्नेटिक हो सकता है, पैरामैग्नेटिक हो सकता है, या फिर फेरोमैग्नेटिक हो सकता है। डाया का मतलब होता है दो, डाया का मतलब होता है दो। अगर हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन हैं, दो इलेक्ट्रॉन कैसे, एक पर्टिकुलर सब ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है, मतलब कि दो का पेयर बना हुआ है, सिंपल सी बात ये। जैसे मान लो ये हमारे पास पूरी एक ऑर्बिटल है, ओके, ये पी ऑर्बिटल हमारे पास है, तो यहाँ पर अगर पेयर बना हुआ है इलेक्ट्रॉन का, ये जोड़ा बना हुआ है, तो इसे हमें क्या बोलेंगे, डायामैग्नेटिक बोलेंगे, डाया। और अगर मान लो हमारे पास सिंगल इलेक्ट्रॉन है, अगर ऐसा है हमारे पास, तो इसे हम क्या बोलेंगे, पेरा। इसे हम लोग क्या बोलेंगे, पेरा। तो जो डायामैग्नेटिक होता है, जो डायामैग्नेटिक होता है, डायामैग्नेटिक सब्सटेंस को अगर आप लोग मैग्नेट के बीच में रख दोगे, दो मैग्नेट के बीच में रखोगे, तो क्या होगा, ये रिपल्शन क्रिएट करेगा, ये रिपल्शन क्रिएट करेगा। आप लोग पढ़ सकते हो, यहां पर लिखा हुआ है रिपल्शन क्रिएट करेगा। कलर चेंज करके आपको यहां पर बताते हैं, ये देखिए रिपल्शन, ठीक है, repelled by a magnet, repelled by a magnet. उसके बाद पैरामैग्नेटिक में क्या होगा, पैरामैग्नेटिक में एक ही इलेक्ट्रॉन है तो वो अट्रैक्ट करना चाहेगा, वो जोड़ा बनाना चाहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर फीबली अट्रैक्ट करेगा, फीबली अट्रैक्ट करेगा, फीबली का मतलब वीकली, वीकली अट्रैक्ट करेगा, मतलब इतनी अच्छी तरीके से अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, लेकिन अट्रैक्ट तो करेगा। ये कोशिश इसकी यही रहेगी कि मैं अट्रैक्ट कर लूं, लेकिन भैया सिंगल आदमी है ये, और सिंगल आदमी जो होता है वो सोचता तो बहुत कुछ है लेकिन कर बहुत कम पाता है, तो यही समझ सकते हो पैरामैग्नेटिक। अब जो फेरो है, जो फेरो भैया है वो भी सिंगल ही है, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा ताकत है, स्ट्रोंग है ये। ये क्या करेगा, ये अट्रैक्ट करेगा। फेरो क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, अट्रैक्ट करेगा, लेकिन अट्रैक्ट ऐसा वैसा अट्रैक्ट नहीं करेगा, अच्छी तरीके से अट्रैक्ट करेगा, स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेगा, strongly attract by a magnet, ये बात यहाँ पर लिखी हुई है। अब इनके एग्जाम्पल याद कर लो, जैसे आयरन हमने देखा हुआ है, ठीक है, जो लोहा होता है, लोहा कितनी आसानी से अट्रैक्ट हो जाता है मैग्नेट की तरफ, वो यहाँ पे आप लोग एग्जाम्पल लिख सकते हो। यहाँ पर आप लोग एल्यूमिनियम याद कर सकते हो, ओके, एल्यूमिनियम आप लोग याद कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ से कुछ याद कर लो, गोल्ड वगैरह याद कर लो, ठीक है, जिसमें दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कॉपर याद कर लो, ये चीज आप लोग यहाँ से याद कर सकते हो। मर्क्यूरी याद कर लो, जिंक याद कर लो, ये यहाँ से याद कर लो, क्योंकि डायामैग्नेटिक का मतलब क्या होता है, फुल्ली फिल्ड होना यहाँ पे, तो जो फुल्ली फिल्ड है उनके एग्जाम्पल आप लोग यहाँ पे लिख दो। पैरा में आपको सिंगल वाले लिखना है, और फेरो में जो सबसे ज्यादा अट्रैक्ट करते हैं, सबसे स्ट्रॉन्ग जो होते हैं, जैसे आयरन हो गया, ओके। चलिए, तो इस तरह से आप लोग लिख सकते हो, यही बात हमने यहाँ पर लिखी हुई है, देख लो आप लोग, ओके, पैरामैग्नेटिक, डायामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आता है ऑक्सीडेशन स्टेट। चलिए, तो आगे हम बात करेंगे ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में कि ऑक्सीडेशन स्टेट का क्या ट्रेंड रहेगा यहाँ पर। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब क्या होता है। ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब पता होने के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे देते हैं, वैसे सबको पता होना चाहिए ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है। सिंपल भाषा में अगर हम बात करें तो भैया जितना इसके ऊपर चार्ज आएगा, किसी एटम के ऊपर चार्ज आएगा, कब आएगा चार्ज, जब वो किसी को गेन करेगा, इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा या इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, वही हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट मानते हैं उसकी। ठीक है, अभी हम लोग यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट पढ़ रहे हैं। तो डी ब्लॉक एलिमेंट की जब हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को कोई गेन तो करेगा नहीं, क्योंकि ये सब मेटल है हमारे पास। अरे डी ब्लॉक के जितने एटम्स होते हैं, ठीक है, जो एलिमेंट्स हमारे पास होते हैं, वो ज्यादातर मेटेलिक कैरेक्टर ही शो करते हैं। आपको आगे बताएंगे, एक हमारे पास एक टर्म भी आएगी मेटेलिक कैरेक्टर करके, वहां पर भी हम लोग समझेंगे। लेकिन आप लोग सभी जानते होंगे कि डी ब्लॉक एलिमेंट जो होते हैं वो मेटल होते हैं, और मेटल की टेंडेंसी होती है, मेटल की टेंडेंसी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन को देने की होती है, इलेक्ट्रॉन को देने की होती है, ना कि इलेक्ट्रॉन को लेने की होती है। अगर सामने वाला इलेक्ट्रॉन को देगा तो कितने इलेक्ट्रॉन देगा, उसके ऊपर प्रश्न खड़ा होता है। अब ऐसा तो है नहीं कि घर बेच के गंगा जी चला जाएगा, घर बेच के कोई गंगा जी नहीं जाता है। मतलब ये है कि अगर ऐसा नहीं करेगा कभी भी कि उसके सारे इलेक्ट्रॉन वो डोनेट कर देगा और खुद खाली हाथ भिखारी बन जाएगा, ऐसा कभी नहीं करेगा। जब तक वो स्टेबिलिटी रहेगी उसके अंदर, जितना वो एक्सटेंड कर सकता है, जितना वो दे सकता है उतना देगा, बाकी सब कुछ नहीं देगा वो इलेक्ट्रॉन। तो कुछ सी, सीमित मात्रा होती है इलेक्ट्रॉन देने की, वो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर। तो पहले तो हम लोग पढ़ लेते हैं यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है जो, उसके बाद आपको चीजें समझाते हैं। तो क्या लाइन लिखी हुई है, D block element shows the variable oxidation state. पहली लाइन में ही क्या लिख दिया इन्होंने, D block element shows variable oxidation state. जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं वो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, कोई इनकी फिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं होती है, वेरिएबल होती है। मतलब किसी की दो, किसी की तीन, किसी की चार, किसी की दो तीन चार, किसी की दो तीन चार पाँच छह, यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट ही शो कर रहे हैं। ठीक है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहे हैं। अभी क्यों कर रहे हैं वेरिएबल? वेरिएबल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपने देखा था कि हमारे पास N minus one D orbital भी है और एन एस ऑर्बिटल भी है। यहाँ पे आप लोग थोड़ा फोकस करो, चीजें समझ में आएगी आपको। ये देखिए, D block element shows the variable oxidation state due to participation of N minus one D and N S in bond formation. यहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे डी भी हमारे पास है और एस भी है, दोनों मिलके बॉन्ड फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। तो एस से भी इलेक्ट्रॉन का डोनेशन हो सकता है, डी से भी डोनेशन हो सकता है, दोनों से मिलके भी डोनेशन हो सकता है। आ रही है बात समझ में? इसीलिए यहाँ पर वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो होती है। वेरिएबल का मतलब क्या होता है, ये देखो जरा आप लोग यहाँ पे एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं स्कैंडियम का। स्कैंडियम का हम लोग एग्जाम्पल लेके चलते हैं। स्कैंडियम जो है इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं वैलेंस शेल के अंदर, ये देखिए यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन इसके पास है। ठीक है, तीन इलेक्ट्रॉन इसके पास, डी के अंदर एक है, फोर के अंदर दो है। तो सबसे पहले तो ये क्या करेगा, अपने दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, अपने दो इलेक्ट्रॉन जो एस के अंदर है वो डोनेट कर सकता है। ये यहाँ पे ये हो सकता है यहाँ पर, या फिर ये ये करे कि तीनों इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दे, तीनों के तीनों इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। कभी भी ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट नहीं करेगा, एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो ये अनस्टेबल हो जाएगा, वो जो चाहता नहीं है। करेगा तो दोनों इलेक्ट्रॉन एक साथ करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। ओके, तो यहाँ पर प्लस टू और प्लस थ्री शो कर सकता है। आप लोग देखोगे सभी plus two oxidation state show कर सकते हैं सभी, ये देखिए यहाँ पर। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है वो जनरल है। ठीक है, जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है यहाँ पर, यहाँ पर प्लस टू है। ओके, ये बात हमें समझ में आई। चलिए एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं मैग्नीज का, एमएन का एग्जाम्पल लेते हैं, मैग्नीज का एग्जाम्पल लेते हैं। तो मैग्नीज के पास भैया सात इलेक्ट्रॉन है, पाँच डी के अंदर है, दो एस के अंदर है, सात इलेक्ट्रॉन। तो पहले क्या कर सकता है ये, दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, और क्या कर सकता है, तीन कर सकता है, चार कर सकता है, पाँच कर सकता है, प्लस सिक्स कर सकता है, प्लस सेवन कर सकता है, प्लस एट कर सकता है। ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहे हैं, अगर डोनेट करेगा तो सामने वाले के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा। समझ रहे हो आप लोग ये बात? ये मत समझना प्लस क्यों लगाया इलेक्ट्रॉन के चक्कर में, ये गलत कॉन्सेप्ट है। एमएन पॉजिटिव टू या फिर एम एन टू पॉजिटिव, ये मतलब होता है इसका। उसी तरीके से आप लोग यहाँ पर थ्री कर सकते हो, यहाँ पर थ्री कर सकते हो, ये चीज होती है। आ रही है बात समझ में? ये चीज होती है। तो ये रहेगा, तो सभी plus two oxidation state show कर सकते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा एक्सेप्शन आपको ध्यान रखना है, जो कॉपर है हमारे पास, कॉपर जो हमारे पास है, सिर्फ और सिर्फ कॉपर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट भी शो कर सकता है, क्योंकि अगर यहाँ से हम लोग एक इलेक्ट्रॉन निकाल लेते हैं फोर एस के अंदर से, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि डी पूरा फिल रहेगा। यहाँ पर क्रोमियम की अगर हम बात करें तो क्रोमियम के अंदर भी वन इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर फाइव है, लेकिन अगर आप यहाँ से डोनेट कर देते हो वन तो यहाँ पर दिक्कत आ जाएगी। ये अनस्टेबिलिटी को शो करता है। आपको आगे हम पढ़ाएँगे क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, तो वहाँ पे आपको चीजें समझ में आएगी कि ये क्यों होता है ऐसा। जब आप लोग पढ़ोगे टी टू जी ई जी, तब आपको चीजें समझ में आएगी। लेकिन अभी आप लोग इतना सा ध्यान रखो कि सिर्फ और सिर्फ कॉपर ही ऐसा आदमी है, सिर्फ और सिर्फ कॉपर ही ऐसा आदमी है जो प्लस वन शो कर सकता है। आई बात समझ में? अगर आपको याद हो Sandmeyer reaction, Sandmeyer reaction, Sandmeyer reaction, ये हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। अगर जिन बच्चों ने पढ़ रखा है उनको पता होगा, जिनने नहीं पढ़ा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग आगे पढ़ोगे। तो वहाँ पे क्या होता है, सी यू सी एल भी हो सकता है, सी यू सी एल टू भी हो सकता है, मतलब कॉपर क्लोराइड भी हो सकता है और कॉपर क्लोरीन के साथ दो बॉन्ड भी बना सकता है। आ रहा है समझ में? ये चीज आपको बता रहे हैं यहाँ पर। तो ये रहेगा वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेगा। मैग्नीज जो होता है वो सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। बस इतना सा ध्यान रखो, इतने में आपका काम हो जाएगा। चलिए, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो चीजें लिखी हुई है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट हमारे पास जो प्रॉपर्टी आती है वो है कैटलिस्टिक प्रॉपर्टी। कैटलिस्टिक प्रॉपर्टी, तो कैटलिस्टिक प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है? कैटलिस्ट की कैटलिस्ट की तरह बिहेव कर सकते हैं ये लोग। कैटलिस्ट क्या होता है? अब आपके आपके मन में सवाल आना चाहिए कि कैटलिस्ट क्या होता है, और जवाब भी आपको पता ही होना चाहिए इसका जवाब क्या है, कैटलिस्ट क्या होता है। कैटलिस्ट वो चीज होता है, वो प्राणी होता है, वो आदमी होता है भैया कैटलिस्ट, जो क्या करता है, वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट तो करता है, लेकिन रिएक्शन में कंज्यूम नहीं होता है। रिएक्शन में कंज्यूम नहीं होता है, पार्टिसिपेट करता है लेकिन कंज्यूम नहीं होता है। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि मान लो कोई रिएक्शन चल रही है, तो वो रिएक्शन में जाएगा, अपना काम करेगा और वापस वैसा का वैसा ही लौट जाएगा। ठीक है, बिल्कुल नुकसान नहीं होगा भाई साहब का। ये चीज होती है कैटलिस्ट। तो कैटलिस्टिक बिहेवियर ये शो कर सकते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट हमारे। कैसे कर सकते हैं? Many of the D block elements and their compounds act as a catalyst in various reaction. Example, Fe iron जो होता है हमारा वो हैबर्स प्रोसेस में यूज होता है। Ne जो होता है हाइड्रोजनेशन में यूज होता है। V two O five in manufacturing of H two S O four vanadium pentoxide. Okay, ये सारे हमारे कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो कि यूज होते हैं।
अब हेबर्स प्रोसेस हो गई, H two S O four वाली प्रोसेस हो गई, ये हमारी पी ब्लॉक एलिमेंट के अंदर होती है, लेकिन वो तो आपका रिड्यूस हो गया, तो आप लोग डायरेक्ट इसे याद कर लो। उसके अलावा निकल जो है, निकल वाला तो आपको पता होगा, निकल, पैलेडियम, प्लेटिनम हाइड्रोजनेशन में हम लोग यूज करते हैं। तो जिन बच्चों को नहीं पता है हाइड्रोजनेशन क्या होती है, वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में समझ जाएँगे जब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ेंगे तब, ठीक है। तो ये है, ये यूज होते हैं, ये कैटलिस्ट की तरह बिहेव करते हैं, बस यही बात यहाँ पर लिखी हुई है। अब देखो, अब कारण आता है क्यों करते हैं, क्योंकि इनका साइज बहुत छोटा होता है। दूसरी बात, ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। तीसरी बात, वेकेंट डी ऑर्बिटल इनके पास होता है, एक ऑर्बिटल इनके पास वेकेंट होता है, खाली होता है, एक डी ऑर्बिटल इनके पास वेकेंट होता है, डी ब्लॉक एलिमेंट के अंदर वेकेंट डी ऑर्बिटल होता है, खाली डी, डी ऑर्बिटल इनके पास होता है, इस वजह से भी ये कैटलिस्टिक प्रॉपर्टी शो करते हैं। सिंपल सी बात है, साइज छोटा होता है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है ये, तो इतने सारे कारण इसके हैं, तो भैया कुछ ना कुछ तो इसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज होगी। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज यही है कि ये कैटलिस्टिक प्रॉपर्टी शो करता है। आगे आ जाइए, interstitial compound. Interstitial compound, interstitial compound भी ये बना सकते हैं। In the vacant space in a crystal lattice is known as interstitial site और void. The non-metal atoms H, N, C, etc. due to their small size when occupy such place, the resulting compound is known as interstitial compound. Such compound are hard and rigid. जैसे कि कास्ट आयरन हो गया, स्टील हो गया, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। अब बहुत से बच्चे समझ गए होंगे क्या इसका मतलब है, अब जो बच्चे नहीं समझे उनको समझाते हैं। The vacant space present in a crystal lattice. Crystal lattice आप लोग समझते हो, पॉइंट से बन, पॉइंट से हम लोग पॉइंट को जोड़ जोड़ के, जोड़ जोड़ के इस प्रकार की एक लेटिस बनाते हैं, इस प्रकार का एक स्ट्रक्चर बनाते हैं। ये हम लोग सॉलिड स्टेट में पढ़ते हैं, एक चैप्टर हमारा होता है सॉलिड स्टेट करके, वहाँ पे हम लोग ये चीज पढ़ते हैं। अब तो आपका वो रिड्यूस हो गया है, लेकिन अभी आप लोग ये समझ लो कि जो चीजें होती है ना वो क्रिस्टल लेटिस से मिलकर बनी हुई होती है, छोटे छोटे पॉइंट से मिलकर बनी हुई होती है, इस तरह से बनी हुई होती है। तो अब यहाँ पे क्या होता है ना, इस प्रकार से पॉइंट्स का अरेंजमेंट होता है। अब उस चैप्टर में हम लोग अरेंजमेंट भी सीखते हैं कि किस तरह से हमें अरेंज करना होता है, किस तरह से हमें अरेंज नहीं करना होता है, क्या-क्या दिक्कत आती है, क्या-क्या इसके फायदे होते हैं। लेकिन अभी हमारा इतना कोई काम का नहीं है, तो हम लोग डायरेक्ट हम लोग समझेंगे चीजों को कि मान लीजिए कुछ इस प्रकार से हमारा क्रिस्टल लेटिस अरेंज है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर खाली जगह है, आपको खाली जगह दिख रही होगी, यहाँ पर है, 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 यहाँ पर है। ये खाली जगह जो है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वॉइड बोलेंगे, ठीक है, वॉइड है हमारे पास, ये क्या है, वॉइड है। और वॉइड का एक नया नाम दे दिया गया इंटरस्टिशियल साइट, इंटरस्टिशियल साइट।
या फिर इंटरस्टिशियल वॉइड बोल सकते हो। तो अगर इन इंटरस्टिशियल वॉइड के अंदर नॉन मेटल आके फंस जाता है, नॉन मेटल आके फंस जाता है, नॉन मेटल कौन सा हो सकता है, हाइड्रोजन हो सकता है, नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल हो सकता है, एटम हो सकता है, सीएन हो सकता है, कार्बन हो सकता है, सीएन नहीं बोलेंगे हम लोग, कार्बन बोलेंगे, सी यहाँ पर हो सकता है। तो अगर यहाँ पे आके ये फंस जाते हैं तो इसको हम लोग बोलेंगे, और जो कंपाउंड पूरा बनेगा, यहाँ पर देखिए पूरा जो कंपाउंड बनेगा, जब नॉन मेटल आके यहाँ पर फंस जाएँगे तब जाके जो कंपाउंड हमारे पास बनेगा उस कंपाउंड को हम लोग बोलेंगे इंटरस्टिशियल कंपाउंड। तो ये इंटरस्टिशियल कंपाउंड बना सकते हैं। अब ये जो, अब ये जो आपको दिख रहा है ना क्रिस्टल लेटिस पॉइंट जो दिख रहे हैं, ये पॉइंट किसके हैं, मेटल के पॉइंट है हमारे, ठीक है, मेटल के एटम है। अब वो मेटल कौन सी होगी, वो डी ब्लॉक की मेटल होगी, सिंपल सी बात है। ये प्रॉपर्टी डी ब्लॉक वाले एलिमेंट शो करते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। तो डी ब्लॉक के जो डी ब्लॉक एलिमेंट जो होते हैं हमारे भैया, वो इंटरस्टिशियल प्रॉपर्टी शो करते हैं, इंटरस्टिशियल कंपाउंड बना लेते हैं। कैसे बना लेते हैं आपको समझा दिया। जो इंटरस्टिशियल साइड होती है उनके अंदर कौन फंस जाते हैं, नॉन मेटल एटम फंस जाते हैं आकर। तो इस वजह से क्या होता है, इस इस वजह से हमारे पास इंटरस्टिशियल कंपाउंड बन जाता है। ये बात यहाँ पे होती है। ओके, तो ये रहेगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, सिंपल सी चीज है यार, समझ गए होंगे आप लोग। यहाँ पर ये सारी चीजें हम लोग क्लियर कर लेते हैं। चलिए तो आगे हम लोग बात करेंगे, फिर यहाँ से इसको आगे बढ़ाते हैं। अ, ये हमारा हो गया इंटरस्टिशियल कंपाउंड हमारा हो गया। अब आगे हम बात करेंगे एलोय फॉर्मेशन के ऊपर। किसके ऊपर बात करेंगे हम लोग, एलोय फॉर्मेशन के ऊपर बात करेंगे। एलोय फॉर्मेशन, एलोय फॉर्मेशन क्या मतलब होता है एलोय का, पहले तो प्रश्न ये आता है। तो हम लोग क्लास टेंथ में पढ़ते हैं एलोय क्या होते हैं, क्लास टेंथ में हमने पढ़ा होगा, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है वो यहाँ पर देखो। An alloy is a homogeneous mixture of two or more metal or non-metal or a metal or a non-metal and a non-metal in definite proportion. For example, brass. Brass, it is a mixture of two metal, copper and zinc. Stainless steel, it is a mixture of iron, nickel, chromium. ये होता है हमारा एलोई। तो एलोई एक ऐसा होमोजीनियस मिक्सचर है, उसमें क्या होता है, उसमें हमारे पास एक मेटल होती है, एक हमारे पास मेटल होती है। अब उस मेटल के अंदर हम लोग क्या करते हैं, या तो हम उसमें मेटल एक और मिला सकते हैं, या फिर हम लोग उसमें नॉन मेटल मिला सकते हैं। आई बात समझ में? फिर से सुनो आप लोग, यहाँ पर हम लोग ये, ये ले लेते हैं, यहाँ पर देखिएगा, मान लीजिए हमारे पास एक मेटल है। अब मेटल के अंदर आप चाहो तो इसी में क्या मिक्सचर मिक्स, मिक्स कर दो, आप लोग इसमें एक और मेटल मिक्स कर दो, इसको बोलते हैं एम वन, इसको बोल देते हैं एम टू। या फिर आप लोग और या फिर आप लोग यहाँ पर नॉन मेटल यूज कर सकते हो, N M non metal use कर सकते हो। तो तब जाके जो हमारे पास मिक्सचर बनेगा ना, उस मिक्सचर को हम लोग बोलेंगे एलोई। तो अब आप लोग एक बार और पढ़िए, an alloy is a homogeneous mixture of two or more metal और a metal and a non metal in definite proportion. For example brass, brass में क्या होता है, एक कॉपर होता है, एक जिंक होता है।
ठीक है, इस तरह से आपको समझना है। आगे बात समझ में आपको ये रहेगा। तो क्वेश्चन हमारा ये थोड़ी ना है, क्वेश्चन हमारा ये थोड़ी ना है, हमारा प्रश्न है कि एलोई कैसे फॉर्म होता है, क्या ये एलोई फॉर्म कर सकते हैं, क्या ये एलोई फॉर्म कर सकते हैं, प्रश्न ये है हमारे पास। तो जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं, जो डी ब्लॉक एलिमेंट हमारे पास होते हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट जो हमारे पास होते हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टी है वो यहाँ पर लिखी हुई है। They have tendency to form alloy, ये एलोई बना सकते हैं। Transition metals form alloy very easily because the size of transition metals are quite similar and they can mutually substitute for one another in a crystal lattice, in a crystal lattice. समझिए इस चीज को क्या है यहाँ पर। ये जो आपको क्रिस्टल लेटिस दिखाई दे रही है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं ये हमारे पास मेटल एम की क्रिस्टल लेटिस है। किसकी क्रिस्टल लेटिस है ये? मेटल एम की क्रिस्टल लेटिस है। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं मेटल एम, एम क्या है? कोई सी भी मेटल हो सकती है डी ब्लॉक की। ये लिस्ट क्रिस्टल लेटिस बन गई। अब हम लोग क्या करेंगे, इस क्रिस्टल लेटिस में से किसी एक पॉइंट को आप लोग पकड़ लीजिए, ये वाला पॉइंट आप लोग पकड़ लीजिए। इस पॉइंट में से जो भी मेटल के एटम है उसको निकालिए बाहर, उसको निकालिए बाहर। ये निकाल दिया हमने पॉइंट को, इसका पॉइंट हमने बाहर निकाल दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसकी जगह पर, इसकी जगह पर क्या करेंगे, atom of metal M dash, M dash, M dash हमारे पास एक और दूसरी मेटल है, ये दूसरी मेटल है, ये दूसरी मेटल का एटम है हमारे पास। इस एटम को हम लोग यहाँ पर फिक्स कर देंगे। आई बात समझ में? इस एटम को हम लोग यहाँ पर लाके फिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरह से, तो एक बाहर निकला, एक अंदर आया, उसी जगह पे आया, उसकी जगह पे आया। हमने जो पिछली बार पढ़ा था, अभी थोड़ी देर पहले जो पढ़ा था इंटरस्टिशियल कंपाउंड, उसमें क्या दिक्कत थी? उसमें हम लोग इंटरस्टिशियल वॉइड को पकड़ रहे थे, खाली जगह को पकड़ रहे थे, लेकिन यहाँ पर खाली करवाना पड़ेगा हमको, ये है। तो देखो, अगर हमने एक मेटल को, एक मेटल के एटम को बाहर निकाला और उसकी जगह पर दूसरे मेटल को डाल दिया, दूसरे मेटल के एटम को डाल दिया, तो यही तो होता है एलोई हमारा, यही तो हमने डेफिनेशन पढ़ी थी और इसके हिसाब से हमने कहानी बना दी। ये बात है यहाँ पर, आई बात समझ में? तो इस तरह से आप लोग कहानी आगे लिख सकते हो। ये यहाँ पर इसकी जो भी डेफिनेशन वगैरह जो हमने लिखी है इसके हिसाब से पढ़ो, बिल्कुल बहुत इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो टॉपिक है हमारा वो भी काफी इजी है, ionization enthalpy and metallic character. Ionization enthalpy या फिर आयोनाइजेशन एनर्जी, जो बोलना चाहो बोल सकते हो। इंथैल्पी और एनर्जी एक ही होता है, कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। तो ionization energy is high and generally increase when moving from left to right in a periodic table due to increase, due to increase nuclear charge with increase in atomic number. तो यार सिंपल सी बात है, इसमें ज्यादा कोई आपको पचने वाली बात है नहीं। आयोनाइजेशन एनर्जी आपको समझा दिया क्या होता है। आयोनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या होता है, एक हमारे पास एक एटम है, एक हमारे पास एटम है, एटम के अंदर से हम एक इलेक्ट्रॉन निकालना चाहते हैं, उस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें जो एनर्जी देनी पड़ेगी, हमें जो एनर्जी देनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, आयोनाइजेशन एनर्जी बोलते हैं। तो अगर आपको डी ब्लॉक में से, डी ब्लॉक एलिमेंट में से एक इलेक्ट्रॉन को निकालना है तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। तो देखो कहने का मतलब यहाँ पर यह है, ये सारे मेटल है और मेटल क्या करता है, मेटल जो होता है वो इलेक्ट्रॉन आपको दे देता है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, मेटल दे देता है, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है। लेकिन हमारे पास जो प्रश्न है वो है ट्रेंड को लेकर। तो अगर हम लोग लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करें पीरियोडिक टेबल के अंदर, जैसे स्कैंडियम से हम लोग जिंक की तरफ मूव करें, तो क्या होगा ना, जैसे जैसे हम लोग लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करेंगे हमारी जो आयोनाइजेशन एनर्जी है वो बढ़ती जाएगी, हमें ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। जिंक जो है ना, जिंक में से अगर आपको इलेक्ट्रॉन निकालना है तो आपको एनर्जी बहुत ज्यादा देनी पड़ेगी। क्यों देनी पड़ेगी पता है? रीजन समझो इस चीज का। जिंक जो होता है, जिंक में इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत होती है, डी तो पूरा उसका फुलफिल होता है, अब वो स्टेबल है, जिंक स्टेबल है, अब आप उससे इलेक्ट्रॉन लेना चाहते हो तो वो आपको क्यों देगा? आ रही बात समझ में? जिंक में क्या होता है, जिंक के अंदर डी के अंदर दस इलेक्ट्रॉन होते हैं और एस के अंदर कितने होते हैं, दो होते हैं, फुलफिल होता है भैया ये। तो बताओ क्यों देगा आपको ये इलेक्ट्रॉन? नहीं देगा वो। तो अगर आपको चाहिए, जिद कर रहे हो आप लोग, तो आपको बहुत ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे और पैसे को हम लोग यहाँ पर एनर्जी से समझ सकते हैं। ओके, जिस प्रकार से हमें किसी चीज को चाहिए और वो देने को राजी नहीं है तो हमें ज्यादा पैसे लगाना पड़ेगा, बोली लगानी पड़ेगी उसके लिए। तो जिंक से अगर आपको इलेक्ट्रॉन चाहिए तो आपको ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। तो आप लोग ये समझ सकते हो, जैसे जैसे हम लोग लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करेंगे ज्यादा एनर्जी हमें देनी पड़ेगी, तो हाई एनर्जी हमें देनी पड़ेगी, वो यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट हमारे पास है मेटेलिक कैरेक्टर, जो कि सबसे ईजी है, सबसे ज्यादा ईजी अगर कुछ चीज है तो वो यही है, मेटेलिक कैरेक्टर। डी ब्लॉक जो होते हैं वो अच्छे मेटल्स होते हैं। अरे डी ब्लॉक जो होते हैं, डी ब्लॉक के एलिमेंट जो होते हैं वो सारे अच्छे मेटल्स होते हैं। तो पढ़ लो आप लोग यहाँ पर, खुद समझ जाओगे। दिस आर गुड मेटल, अगर ये लाइन लिख के आ गया ना इतनी सी गुड मेटल, तो भी आपको पूरा एक नंबर मिल जाएगा यहाँ से, कोई नहीं रोक सकता यहाँ से, क्योंकि मेटल होते हैं। और आपने सत्य बोला है, कोई झूठ थोड़ी ना बोल रहे हो कि मेटल नहीं होते, गुड मेटल होते हैं। These are good metals and shows all the characteristics of metal. और जो मेटल, मेटल की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है वो सारी ये शो कर सकते हैं। Because of unpaired electron chromium manganese are much harder than, यहाँ पर पूरी बात नहीं लिखी हुई है, लेकिन आप लोग चाहो तो यहीं तक कवर कर सकते हो, यहाँ तक कवर कर लो, काफी है। पूरी बात हम आपको बता देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Because of unpaired electron chromium and manganese are much harder than other elements. Unpaired electron होते हैं क्रोमियम और मैग्नीज के अंदर, तो इनको हम लोग ज्यादा हार्डर बोलते हैं। लेकिन प्रश्न ये हमारे पास है ही नहीं, प्रश्न तो हमारे पास ये है मेटेलिक कैरेक्टर को लेकर। ये अच्छे अच्छे मेटल होते हैं और ये सारी प्रॉपर्टी शो करते हैं मेटल की। अब मेटल की प्रॉपर्टी क्या क्या होती है, मेटल की प्रॉपर्टी आप लोग लिख देना कि भैया ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देता है, मेटल यही तो करता है, मेटल इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक ये भी शो करते हैं डी ब्लॉक वाले भी, ये भी हार्ड होते हैं, ये भी हार्ड होते हैं, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, ये डोनेट करते हैं। ये बात आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो।
ओके, तो ये यहाँ पर लिखना है आपको, स्टार्टिंग की दो लाइन लिख लेना जहाँ तक हमने टिक लगाई है, इतना काफी है। ओके, कभी-कभी ऐसा होता है नोट्स में, वैसे नोट्स पूरे ही हैं, क्या दिक्कत है उसमें, because of unpaired electron chromium and manganese are much harder than other elements, इस तरह से आप लोग पूरा कंप्लीट कर लेना। ओके चलिए, तो काफी सिंपल था मेटेलिक कैरेक्टर, तो आप लोग पूरे एक में से एक नंबर ले आओगे, विश्वास है हमें। आगे आ जाइए मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर। They have high melting point and boiling point. The melting point decrease with increase in atomic number. The melting point decrease in, uh, the melting point decrease with increase in atomic number. The high melting and boiling point is due to strong metallic bond between the atom of these elements. Zinc, cadmium, mercury have low melting point due to absence of unpaired electron, due to unpaired electron, due to absence of unpaired electron. Okay, due to paired electron बोल सकते हो या फिर ड्यू टू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बोल सकते हो, एब्सेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बोल सकते हो। ओके, समझो चीज को क्या है, समझो चीज को क्या है भैया। Melting and boiling point, melting and boiling point समझते हो क्या होता है? अरे वो पॉइंट जिसके ऊपर, जिसके ऊपर हमारा एलिमेंट जो है वो मेल्ट हो जाता है, पिघल जाता है। और बॉइलिंग का मतलब क्या होता है? जिसके ऊपर, जिस पॉइंट के ऊपर आके हमारा जो एलिमेंट है वो बॉइल होना स्टार्ट हो जाता है, उबलना चालू हो जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट। तो बात करें अगर हम लोग इनकी, तो आप लोग ये लाइन लिख देना कि इनका high melting point, boiling point होता है। यहाँ पर इससे लिख लेते हैं, इनका high melting point and boiling point होता है। ये क्या हो रहा है यहाँ पर, हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है और बॉइलिंग पॉइंट इनका होता है, हाई होता है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है कि अभी हमने बताया आपको कि ये मेटल है, ये हमारे पास क्या है, मेटल है, ठीक है। और जो मेटल्स होती हैं, जो धातुएँ होती है, धातुओं को कभी आपने देखा है उबालते हुए? इसे देखा तो नहीं होगा, बहुत कम लोगों ने देखा होगा, ठीक है। जहाँ पर बॉइलिंग किया जाता है, जिन पे हाई टेम्परेचर दिया जाता है, वहीं पर हम लोग देखते हैं मेटल को उबाला जाता है। तो समझ सकते हो, एक पानी को देखो, पानी क्या हमारे पास लिक्विड होता है, पानी को आप आसानी से उबाल सकते हो, ठीक है। तो इनको, मेटल्स को बॉइल करना, मेल्ट करना इतना आसान नहीं होता है, इसलिए आपको ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा। आ रही है बात समझ में? इसलिए इनका high melting point, boiling point होता है, ठीक है। ये बात यहाँ पे होती है। और जैसे जैसे, जैसे जैसे आप लोग एटॉमिक नंबर बढ़ाते जाओगे, वेरी सॉरी, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, with increase in atomic number, with increase in atomic number, जैसे जैसे आप लोग एटॉमिक नंबर को बढ़ाते जाओगे, मतलब जैसे जैसे आप लोग स्कैंडियम से जिंक की तरफ मूव करोगे, वैसे वैसे क्या होगा, वैसे वैसे हमारा मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज होता जाएगा। क्या होता जाएगा, डिक्रीज होता जाएगा। मतलब स्कैंडियम भाई साहब जो हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है, लेकिन जिंक पे आते आते ये कम हो जाएगा। मतलब जिंक को आप लोग आसानी से मेल्ट कर सकते हो स्कैंडियम के कंपेयर में। ऐसा क्यों? क्योंकि आपने एटॉमिक नंबर बढ़ा दिया है, मतलब इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ चुकी है।
अरे ये बात समझ में, आपने अभी देखा था जो मेटेलिक कैरेक्टर होता है ना, वो क्या होता है, मेटेलिक कैरेक्टर लेफ्ट से राइट की तरफ जब आप मूव करते हो तो वो डिक्रीज होता है मेटेलिक कैरेक्टर। तो जो अच्छा मेटल होगा उसको उबालना मुश्किल होगा, और जो नॉन मेटेलिक बिहेवियर थोड़ा बहुत शो कर सकता है उसको आप लोग बोल सकते हो कि उसका मेल्टिंग पॉइंट कम होगा। आई बात समझ में? ये बात आपको यहाँ पर लिखनी है, ठीक है। और आगे देखो और क्या लिखा हुआ है, the high melting and boiling point is due to strong metallic bond. वही बात है, मेटेलिक बॉन्ड होती है यहाँ पर। अब मेटल है तो मेटल के अंदर क्या होगी, मेटेलिक बॉन्ड होगी। उसके बाद नीचे क्या लिखा हुआ है, zinc cadmium mercury have low melting point. आइए बता दिया आपको लो होता है, क्यों? क्योंकि इनके पास due to paired electron, due to paired electron, इनके पास इलेक्ट्रॉन जो पेयर होते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर क्या होते हैं, पेयर्ड होते हैं। अभी हमने देखा था ट्रांजिशन एलिमेंट इनको हम लोग नहीं कंसीडर करते हैं, जिंक कैडमियम मरकरी को। अगर ये पेयर्ड है तो हम लोग इनको क्या बोलेंगे, इनका मेल्टिंग पॉइंट कम रहेगा बाकी के कंपेयर में। आई बात समझ में? इस तरह से आपको लिखना रहेगा। चलिए तो ये रहेगा। एक काम करते हैं, ये जो हाई हाई लिखा हुआ है इनको क्लीन करते हैं पहले, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। ओके, तो नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो है, नीचे देखो आप लोग, enthalpy of atomization. Enthalpy of atomization क्या हुआ इसका मतलब, ये समझाते हैं आपको। The energy required to change one mole of an substance into a gaseous atom is called, is called enthalpy of atomization. तो इंथैल्पी ऑफ ऑटोमाइजेशन का मतलब सिंपल सा है कि अगर आपके पास वन मोल ऑफ सब्सटेंस है, अगर आपके पास एक मोल सब्सटेंस आपके हाथ में रखा हुआ है, थोड़ी देर के लिए मान लो ये आपके पास रखा हुआ है, अगर आप चाहते हो कि इसे हम गैसियस में कन्वर्ट करते हैं, गैसियस एटम में इसको कन्वर्ट कर दें, तो जो एनर्जी आपको देनी पड़ेगी ना, जो एनर्जी आपको देनी पड़ेगी उस वन मोल सब्सटेंस को गैसियस एटम में कन्वर्ट करने के लिए, उसे हम बोलेंगे एंथैल्पी ऑफ ऑटोमाइजेशन। ठीक है, ये बात यहाँ पे होती है। तो आप लोग समझ सकते हो, इसको भी आपको क्या लिखना है, हाई लिखना है इसमें भी। The enthalpy of atomization is high for transition elements, यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं, ये यहाँ पे the, the enthalpy of atomization is high for transition element which indicate that the atom, that the atoms in this ele-, uh, element are held together by strong metallic bond. आई बात समझ में? द एनर्जी, ये क्या हो गया, यहाँ पे आ जाइए फिर से। The enthalpy of atomization is high for transition element. Enthalpy of atomization काफी ज्यादा हाई होती है, विच इंडिकेट, इसका मतलब सिंपल सा ये है कि इनके बीच में जो हमारे एलिमेंट्स के जो एटम्स है ना, एटम एटम के बीच में क्या है, बहुत तगड़ी मेटेलिक बॉन्ड लगी हुई है, अच्छे मेटल्स हैं ये, ये इंडिकेट करता है। ठीक है, पानी वानी होता तो उसको हम ऐसे ही कन्वर्ट कर देते गैस में, लेकिन ये मेटल है, ये बात इंडिकेट करता है ये। आया बात समझ में? चलो ये भी कंप्लीट हो गया हमारा।
चलिए तो आगे हम बात करेंगे फॉर्मेशन ऑफ कलर कंपाउंड की। ठीक है, बारहवीं प्रॉपर्टी हमारे पास है जो कि है फॉर्मेशन ऑफ कलर कंपाउंड। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत बार डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि ट्रांजिशन एलिमेंट कलर शो क्यों करते हैं, और इसके लिए कुछ लॉजिकल क्वेश्चन भी बनाए जाते हैं। आपको बताएँगे किस तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। उससे पहले ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये फॉर्मेशन ऑफ कलर कंपाउंड। आपने देखा होगा जो डी ब्लॉक एलिमेंट के कुछ एलिमेंट्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल गोल्ड हो गया हमारा, सोना हो गया, सोना जो होता है हमारा वो पीले कलर का होता है। तो ये कलर शो कैसे करता है, ये मेटल कलर शो क्यों कर रही है, इसका रीजन क्या है? तो पहली बात तो हमें समझ में आ गई, कलर तो शो करता ही है। जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं जैसे कि कॉपर हो गया, इसके अलावा हमने देखा है जिंक को, आयरन को देखा है, आयरन के अलावा गोल्ड को देखा है, ये सब क्या है, ये डी ब्लॉक एलिमेंट के पार्ट है जो कि हमने देख रखे हैं। तो ये सब कलर शो क्यों करते हैं, कलर शो क्यों करते हैं, इसका रीजन हम लोग देखेंगे। पहली बात हमें समझ में आई कि हाँ डी ब्लॉक एलिमेंट जो होते हैं वो कलर शो करते हैं। तो क्या लाइन लिखी हुई है हमने, compounds of transition elements, transition metals बोल दो, एलिमेंट्स बोल दो, एक ही बात है, आर मोस्टली कलर्ड, ज्यादातर कलर शो करते हैं। ज्यादातर क्यों लिखा, क्योंकि जरूरी थोड़ी कि सभी कलर शो करेंगे, ज्यादातर हम लोग लिखते हैं, केमिस्ट्री की भाषा में भैया यही चलता है, ज्यादातर। The colour of transition metals ion और their compound is due to partially filled, partially filled N minus one D orbital और such that the unpaired electron in N minus D orbital. तो सिंपल सा इसका उत्तर ये है कि जो ट्रांजिशन मेटल्स होते हैं उनके पास जो डी ऑर्बिटल होता है वो पार्शियली फिल्ड होता है, पूरी तरह से फिल्ड नहीं होता है, पार्शियली फिल्ड होता है। दस के दस इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं उसके अंदर, दस के दस इलेक्ट्रॉन डी ब्लॉक के अंदर नहीं होते हैं, पार्शियली फिल्ड होते हैं, किसी में पाँच, किसी में सात, किसी में नौ। इस वजह से जो अनपेड इलेक्ट्रॉन होता है, जो सिंगल इलेक्ट्रॉन होता है, वो कलर शो करवाता है भैया। कैसे करवाता है, कैसे हम लोग समझेंगे उसको, पूरा समझाएँगे आपको, बिल्कुल फील करवाएँगे उसको। लेकिन पहले ये समझ लो कि इसका उत्तर क्या है कि अनपेड इलेक्ट्रॉन इनके पास होते हैं डी ब्लॉक के अंदर, उसकी वजह से, उसकी वजह से कलर कंपाउंड शो करता है। चलिए नीचे भी कुछ लिखा हुआ है, उसको हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, यहाँ पे हम लोग समझेंगे इस कंपाउंड को क्या लिखा हुआ है, कंपाउंड नहीं बोलेंगे, यहाँ पर हम लोग समझेंगे इस चीज को और आपको पूरा समझाएँगे किस तरह से कलर शो होता है, किस तरह से एग्जाम में आपको लिखना है और किस तरह से आपको खुद को समझना है, वो चीज भी जरूरी है। देखिए होता क्या है, हमारा जो डी ब्लॉक होता है, डी ब्लॉक कुछ इस प्रकार का दिखता है।
कुछ इस प्रकार से हम लोग बनाते हैं, one two three and four, one two three four five. ये हमारा क्या बन गया भैया, डी ब्लॉक बन गया। यही होता है डी ब्लॉक, इसी तरह से दिखता है हमें। अब ये जो डी ब्लॉक है, डी ब्लॉक के अंदर मान लो आपने एक इलेक्ट्रॉन को डाला, एक इलेक्ट्रॉन को भी थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं हमने एक इलेक्ट्रॉन डाला। अब ये जो इलेक्ट्रॉन हमारा है, ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, low energy level, low energy level से कहाँ जाने की कोशिश करेगा ये, हाई एनर्जी, एनर्जी लेवल में जाने की कोशिश करेगा। ठीक है, जैसे कि आप लोग हो, आप लोग पहले नाइन्थ क्लास में थे तो आपका टारगेट क्या था कि हम दसवीं क्लास में आ जाएँ। दसवीं के बाद क्या सोचा आपने कि हम ग्यारहवीं में आ जाएँ, ग्यारहवीं के बाद बारहवीं सोच रहे हो, बारहवीं के बाद क्या सोच रहे हो कि पास हो जाए, कॉलेज चले जाएँ। तो ये इसके साथ होता है, लो एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल में जाने की कोशिश करता है। पहली बात ये, ये जो अब एनर्जी लेवल है, जो हमारे पाँच बक्से बने हुए हैं, ये टूट जाते हैं कुछ इस प्रकार से, मतलब जनरेट हो जाते हैं, डी जनरेट हो जाते हैं। इनको आप लोग इस तरह समझ सकते हो। तीन यहाँ पे होंगे, सॉरी माफ कीजिएगा, यहाँ पर हमारे दो होंगे, यहाँ पे हमारे भैया दो हो जाएँगे इस तरह से, और यहाँ पे हमारे तीन रहेंगे। ठीक है, यहाँ पे हमारे कितने हो जाएँगे, तीन हो जाएँगे। इसको हम लोग बोलते हैं T two G, T two G. इसको हम लोग बोलते हैं ई जी। क्या बोलते हैं इसे हम लोग, ई जी बोलते हैं। क्या मतलब हुआ इसका, ई जी का मतलब होता है इवनली जनरेटेड। इसको हम लोग लिख लेते हैं, एक काम करते हैं, अ, ये यहाँ से लिख लेते हैं, ये देखिएगा, इवनली जनरेटेड, जनरेटेड। अब यहाँ पे हम लोग लगा देते हैं डी, डी जनरेटेड, क्योंकि इससे जनरेट हुए, डी जनरेट हुए, इवनली जनरेट, डी जनरेटेड। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रिपली, तीन यहाँ पर बने हुए हैं, ट्रिपली डी जनरेटेड। ठीक है, ये हो जाएगा। तो होगा क्या, ये लो एनर्जी लेवल है, लो एनर्जी लेवल, ये हमारा लो एनर्जी लेवल है, ये हमारा भैया हाई एनर्जी, एनर्जी लेवल है। ओके, लो एनर्जी लेवल समझा दिया, हाई एनर्जी लेवल समझा दिया। अब इलेक्ट्रॉन की कहानी आपको बता देते हैं। मान लीजिए जो आपका इलेक्ट्रॉन है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आ गया। अब ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा भैया, ये सराउंडिंग से एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा। सराउंडिंग मतलब वातावरण से ये क्या करेगा, एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास सूरज चाचू है, सन के पास से जो प्रकाश आएगा उसको ये क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। ठीक है, एब्जॉर्ब करने के बाद क्या करेगा, एब्जॉर्ब करने के बाद जितना इससे एब्जॉर्ब होगा, जितनी इसकी कैपेसिटी होगी, एब्जॉर्ब करने के बाद ये कहाँ चला जाएगा, यहाँ से उठ के यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से उठ के यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ से उठ के यहाँ पे जब आया तो क्या कंडीशन हुई, हमारे इलेक्ट्रॉन ने क्या किया, हमारे जो इलेक्ट्रॉन था उसने एनर्जी को क्या किया, एनर्जी को एब्जॉर्ब किया, ठीक है, और कुछ एनर्जी को उसने वापस रिफ्लेक्ट कर दिया। जो बच गई एनर्जी जो उससे नहीं हो पाई उसको क्या किया, उसने रिफ्लेक्ट कर दिया। अब आपको कहानी समझ में आएगी, सुनो यहाँ पर ध्यान से। यहाँ पर देखो, मान लो हमारे पास एक प्रिज्म है, कुछ इस प्रकार से हमारे पास प्रिज्म है। प्रिज्म से आपने क्या किया, एक व्हाइट लाइट यहाँ से छोड़ी, व्हाइट लाइट आपने छोड़ी। अब ये जो प्रिज्म होता है, व्हाइट लाइट कितने कलर से मिलकर बनी हुई, हुई होती है, सात कलर से, चार पांच छह और यहाँ पर सात। कौन कौन से होते हैं, विबग्योर, ठीक है, विब ग्योर, विबग्योर, विबग्योर मतलब क्या होता है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. तो हुआ क्या, मान लो हमारे पास ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये जो इलेक्ट्रॉन है हमारा, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं टाइटेनियम का कोई इलेक्ट्रॉन होगा। ये क्या किया टाइटेनियम ने, टाइटेनियम जो हमारे पास एलिमेंट है, इसने क्या किया, इसने मान लो कोई सा एक कलर को एब्जॉर्ब कर लिया। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं जो जो हमारे पास ब्लू कलर है, ब्लू कलर को टाइटेनियम ने एब्जॉर्ब कर लिया, ब्लू कलर को टाइटेनियम ने क्या किया, एब्जॉर्ब कर लिया। अब एब्जॉर्ब क्यों किया, ताकि ये हायर एनर्जी लेवल में प्रवेश कर सके। अब जो बाकी कलर बच गए वो हम लोग बोलेंगे कॉम्प्लीमेंट्री कलर, कॉम्प्लीमेंट्री कलर। जो कलर हमारे पास बच गए वो क्या हो गए, हमारे कॉम्प्लीमेंट्री कलर हो गए। तो ये जो कॉम्प्लीमेंट्री कलर बने हैं यही आपको दिखाई देंगे। जो उसने एब्जॉर्ब किया है वो तो उसने खुद ने रख लिया, बाकी जो बच गए उनको रिफ्लेक्ट कर दिया, और जो रिफ्लेक्शन होता है वही हमें दिखाई देता है। ये बात यहाँ पे होती है, ठीक है। तो ये फंडा यहाँ पे होता है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो जो डीडी ट्रांजिशन करते हैं, इसको बोलते हैं DD transition, D to D transition, DD transition उन्होंने किया, ठीक है। उस समय, उस समय जो एनर्जी उन्होंने एब्जॉर्ब करी वो तो ठीक है, जो कि जो बच गई उसको वो रिफ्लेक्ट कर देंगे, और जो रिफ्लेक्ट करेंगे वही कलर हमें देखने को मिलेगा। अब जरा आप लोग थ्योरी पढ़ो तो आपको चीजें समझ में आ जाएगी। The colour of transition metal, पढ़ रहे हो आप लोग सभी यहाँ पर, यहाँ पर एक काम करते हैं, यहाँ से इसको ओपन कर लेते हैं, ओके। तो देखिए, the colour of transition metal ions is due to partially filled n minus one d orbital in the transition metal ion which contain unpaired electron, unpaired d electron. Transition of electron take place from one d orbital to another d orbital. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, one d orbital to another d orbital. During this transition it absorbs the some radiation. During this transition it absorbs some radiation of the visible light, of the visible light, VIBGYOR, and reflect the remaining remaining radiation in the form of colored light, in the form of colored light. ये बात हम आपको बताना चाहते हैं, रिफ्लेक्ट कर देता है। Thus, the color of the ion is complementary to the color absorbed by it. आई बात समझ में आपको? ये आपको बताना चाहते हैं। तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो ये तो फिर बहुत इजी है आपके लिए। ओके, तो ये रहेगा यहाँ पर।
तो कहानी आपको समझ में आई पूरी किस तरह से चल रही है। इसका सिंपल सा अगर आपको उत्तर समझना है तो यही है कि अगर आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वही करेगा क्या, लो एनर्जी लेवल से हायर लेवल एनर्जी में प्रवेश। सिंपल सी बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, चलिए ये तो आपको हमने बता दिया। अब और देखिए जरा, इसको हम लोग क्लीन कर लेते हैं। अब इसके रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन करेंगे कुछ, इसके रिलेटेड हम लोग कुछ क्वेश्चन करेंगे जो एग्जाम में आए हुए हैं। यहां पर देखिए, ये परीक्षा बोध में दे रखा है, परीक्षा बोध में दे रखा है भैया, एक्सप्लेन एक्सप्लेन गिविंग रीजन, ठीक है। तो पहला जो हमारे पास पॉइंट है वो है transition metals and many of their compound shows paramagnetic behaviour. तो ये हमारा मैग्नेटिक कैरेक्टर के अंदर आ जाएगा, तो ये आपको समझा दिया हमने। इसके बाद सेकंड है हमारे पास the enthalpy of atomization of the transition metals are high, ये आपको समझाना है, तो आप बता देना कि मेटेलिक बॉन्ड यहाँ पे होती है। उसके बाद थर्ड वाला जो हमारे पास है the transition metals generally form colour compound, ये आपको अभी हमने समझा दिया। उसके बाद फोर्थ पॉइंट हमारे पास है transition metals and their many compounds act as a good catalyst. तो आप लोग सारी बात बता देना कि इनका साइज छोटा होता है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट होती है इनकी, और यहाँ पर वेकेंट डी ऑर्बिटल होता है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको करवा दिए हमने। उसके अलावा आगे और चलिए, यहाँ तो एफ ब्लॉक चालू हो जाएगा, लेकिन उससे पहले कुछ क्वेश्चन आपको करवा देते हैं। वेरी सॉरी, यहाँ पे आ जाते हैं फिर से। क्वेश्चन हमारा कहाँ गया भैया, ये रहा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, क्वेश्चन नंबर सेवन देखें आप लोग यहाँ पर। T I O two is white whereas T I C L three is violet, why? Question आपसे पूछा जा रहा है वाई, ऐसा क्यों? टी आई ओ टू तो व्हाइट कलर का है, मतलब इसका कोई कलर नहीं है, लेकिन T I C L three violet colour का है, मतलब ये कलर शो कर रहा है, तो क्यों कर रहा है? तो सिंपल सी बात है, T I C L three के अंदर क्या होगा, अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे, और टी आई ओ टू के अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे। आई बात समझ में? इस तरह से आपको बताना है। चलिए समझाते हैं आपको। सबसे पहले हमारे पास आता है स्कैंडियम, उसके बाद आता है टाइटेनियम। टाइटेनियम जो होता है उसके पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार। स्कैंडियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तीन। ठीक है, तीन यहाँ पे होते हैं। समझ में आ रहा है आपको चीजें किस तरह से चल रही है? टाइटेनियम के अंदर चार इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंस शेल के अंदर। तो टाइटेनियम ने क्या किया होगा, टाइटेनियम ने O2 के साथ बॉन्ड बनाया होगा, TiO2 बनाया होगा। अब ऑक्सीजन जो होता है, ऑक्सीजन जो होता है हमारा, एक ऑक्सीजन जो होता है वो दो बॉन्ड बनाता है। तो दो ऑक्सीजन कितनी बॉन्ड बनाएंगे, चार बॉन्ड बनाएंगे। मतलब Ti जो है हमारा, उसने क्या किया होगा, plus four oxidation state show करी होगी। प्लस फोर शो करी मतलब चार के चार ही भाई साहब ने डोनेट कर दिए जो वैलेंस शेल के अंदर है वो। तो उसके पास कितने बचे अब वैलेंस शेल के अंदर, जीरो। मतलब जीरो क्या है हमारा, क्या है, इवन है, ये हमारा इवन है। तो इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसके पास बचे हुए। फिर से हम लोग टीआई को देखते हैं, TiCl3 का एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। TiCl3 जो हमारे पास है, इसमें क्या हुआ होगा, इसमें इसने तीन इलेक्ट्रॉन डोनेट करे, तीन इलेक्ट्रॉन डोनेट करे, एक बचा लिया इसने। सीएल के साथ इसने बॉन्ड बनाई, सीएल की एक बॉन्ड बनती है, सीएल सिर्फ एक बॉन्ड बनाता है, तो इसके पास वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन बच जाएगा। तो इस वजह से क्या होगा, इस वजह से ये कलर शो करेगा। अब फिर पूरी लाइन आप लोग लिख देना कि यहाँ पर डीडी ट्रांजिशन हो रहा है, इसलिए। आई बात समझ में? इस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर कहाँ पर देख लेते हैं, आपको कहाँ पर करवा देते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए आप लोग। The radius of Fe two plus ion is smaller than the radius of M N two plus ion Y. नहीं, ये क्वेश्चन वो वाला नहीं है, ये रेडियस से रिलेटेड क्वेश्चन है जो कि 2018 में आया था। रेडियस से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्या पूछा जा रहा है? The radius of Fe two plus ion is smaller than the radius of M N two plus ion Y. तो ये क्वेश्चन भी आप लोग कर सकते हो। कैसे करना है समझिए इसको थोड़ा सा। Fe और एम एन, Fe और एम एन में से कौन पहले आता है? तो आपको अगर नहीं पता है तो आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग पूरी चीज फिर से लिख लीजिए। Scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक। अब आप लोग देखिए कौन पहले आ रहा है कौन बाद में आ रहा है। हमसे पूछा जा रहा है Fe two plus और एम एन टू प्लस। देखिए जरा, ये यहाँ पर Fe है, यहाँ पर हमारे पास एम एन है। एम एन कौन से नंबर पे आएगा? पच्चीसवें नंबर पर। कौन से नंबर पे आएगा? पच्चीसवें नंबर पर। ये इक्कीस होता है ना हमारे पास, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीसवें नंबर पे। ये आएगा छब्बीसवें नंबर पे, मतलब इसका एटॉमिक नंबर छब्बीस होता है। तो हमें पता है कि जैसे जैसे हम लोग लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करते हैं हमारा साइज छोटा होता जाता है। जनरली हम लोग बात कर रहे हैं। तो अगर हम लोग कंपेयर करें मैग्नीज और आयरन में, तो दोनों में से साइज छोटा किसका होगा? Fe का साइज छोटा होगा और Mn का साइज बड़ा होगा, ये हम लोग बता सकते हैं। अब बात ये नहीं है, बात उन्होंने ये पूछी है कि अगर हम लोग Fe में से भी दो इलेक्ट्रॉन निकाल लें और Mn में से भी दो इलेक्ट्रॉन निकाल लें, ठीक है। Fe two plus का मतलब क्या होता है और Mn two plus का मतलब क्या होता है? किसी के ऊपर टू प्लस चार्ज आया, इसका मतलब कि इसने दो इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं। तो अगर आप लोग, अगर आप लोग Fe के अंदर से दो इलेक्ट्रॉन निकालते हो तो Fe two plus बनेगा, Mn के अंदर से निकालते हो तो Mn two plus बनेगा। तो जब आपने बराबर इलेक्ट्रॉन निकाले हैं तो कोई ज्यादा अंतर नहीं आएगा, ठीक है। अब इसका कितना हो जाएगा एटॉमिक नंबर, ये हो जाएगा इसका तेईस और इसका कितना बचेगा, इसका चौबीस हो जाएगा। तब भी ये बड़ा है और तब भी साइज हमारा छोटा ही होगा, तब भी हमारा साइज क्या होगा, छोटा होता जाएगा। आई बात समझ में? ये होता है यहाँ पर। अच्छा, हमने इसको यहाँ पर लिख दिया ना, वेरी सॉरी। Fe जो होगा, Fe का छब्बीस है तो यहाँ पर चौबीस आएगा, यहाँ पर तेईस आ जाएगा। सिंपल सी बात है, मैथ्स लगा सकते हो आप लोग। ये चीज यहाँ पे आपको बतानी है। तो अब आपको पता है कि जब हम लोग लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करते हैं तो हमारा साइज भैया छोटा होता जाता है। जनरली हम लोग बात कर रहे हैं, जनरली।
तो ऐसे में पूरी कहानी लिख देना कि भैया यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा दोनों के बीच में, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जब बढ़ेगा तो हमारा साइज छोटा होता जाएगा न्यूक्लियर चार्ज की वजह से। बात खत्म, पैसे हजम, और क्या। इस तरह से आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, थ्योरी पूरी लिखी हुई है यहाँ पे, आप लोग बस पढ़ लेना। उसके अलावा और कौन से क्वेश्चन में आपको दिक्कत आ सकती है, क्वेश्चन नंबर फोर देख लो, ट्रांजिशन एलिमेंट फॉर्म एलॉय, ये तो आप लोग कर लोगे। उसके बाद और क्या है, why do transition metal exhibit variable oxidation state, ये भी आपको करवा दिया है। तो यार बहुत सारे क्वेश्चन आपको करवा दिए हमने यहाँ से। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, F Block Element करेंगे और क्या करेंगे, K two C R two O seven और के एम एन ओ फोर देख लेंगे। तो अगले वीडियो में इस चैप्टर को पूरा फिनिश कर लेंगे।